तेज आंधी आती है। कहते हैं ये आंधी कबर की दुनिया में सब खत्म कर देती है। अब आंधी से बचने के लिए क्या करेंगे Kushal और किम? आंधी से बच के भागेंगे, पेड़ पर चढ़ जाएंगे या पास में एक गड्ढा है उसमें छुप जाएंगे? क्या लगता है लॉजिकल आर्मी आपको, क्या करेंगे? आंधी से तेज इंसान भाग नहीं सकता और आंधी ऊपर सबसे ज्यादा स्ट्रांग होती है, तो पेड़ पे चढ़ना तो और रिस्की है। गड्ढे पे छुपना सबसे सेफ होगा। Kushal और किम गड्ढे में छुप जाते हैं और आंधी से बच जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ gogo, जग्गा और धमाका सिंह महल के अंदर जा रहे होते हैं तो Jadui Mask gogo को रोक लेता है। gogo, कोई भी जादुई चीज की के अलावा महल के अंदर लेके नहीं जा सकते। तुम्हें शक्तिपुंज और कमलम यहीं रखना होगा। लेकिन लॉजिकल आर्मी, ऐसे में तो कोई भी इसे चुरा सकता है। अब क्या करेगा gogo? सोचिए सोचिए। gogo ने नकलची की का इस्तेमाल करके कमलम फूल और शक्तिपुंज की बहुत सारी कॉपी बना लिया, जिससे कोई उसे चुरा ना पाए, और फिर सभी महल के अंदर चले जाते हैं। अंदर चारों तरफ दीवारें ही दीवारें थी और वो जिस रास्ते से आए थे वहां का दरवाजा भी गायब हो जाता है। चारों तरफ की दीवारें gogo के पास आने लगती है। एक दीवार पे gogo को एक पहेली दिखती है। gogo को जल्दी से उसका जवाब देना होगा, नहीं तो सभी दीवारों के बीच में फंस के मर जाएंगे। लॉजिकल आर्मी, क्या आप दे सकते हैं इसका जवाब? सोचिए और आपका आंसर कमेंट कीजिए। मिडिल नंबर, फिर फर्स्ट नंबर और फिर थर्ड नंबर कोड है। जैसे फर्स्ट में थ्री मिडिल है, फर्स्ट नंबर वन है और लास्ट नंबर फोर है, तो कोड है थ्री वन फोर। वैसे ही फाइनल कोड हो जाएगा सिक्स फाइव सेवन। gogo जल्दी जल्दी में सिक्स सेवन फाइव बोल देता है तो दीवार और तेजी से gogo की तरफ आने लगती है। gogo तुरंत मुक्ताची की बाहर निकालता है और उसकी मदद से दीवारों को उसकी तरफ आना रोक देता है और वहां से गायब होके सीधे दूसरे कमरे में पहुंच जाता है। दूसरे कमरे से बाहर जाने के लिए gogo को एक की लगेगी, लेकिन वो की है कहाँ? तभी gogo का ध्यान पास में सो रहे एक दानव पे जाता है। दानव के पास वो कीज होती है। अब इतने बड़े दानव से की कैसे लेके आएगा gogo? क्या आप सोच सकते हैं लॉजिकल आर्मी? gogo अदृश्य की बाहर निकालता है और गायब हो जाता है और धीरे धीरे दानव के पास जाता है और की लेके वापस आ जाता है। यहाँ टोटल तीन कीज है और तीनों पे कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं, थ्री फाइव और सेवन, और डोर पे एक नंबर लिखा हुआ है फिफ्टी सिक्स। अब आपको सोचना है फिफ्टी सिक्स नंबर का डिविजर कौन है, थ्री फाइव या सेवन, और उनमें से एक की से डोर खुल जाएगा। तो सोचिए और आपका आंसर कमेंट कीजिए।
थ्री की टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी बड़ी सिंपल है। नंबर्स का एडिशन अगर थ्री से डिवाइड होता है तो नंबर थ्री से डिवाइड होगा। जैसे फिफ्टी सिक्स में फाइव प्लस सिक्स हो गया इलेवन। अब इलेवन थ्री से डिवाइड नहीं होता है, मतलब फिफ्टी सिक्स भी डिवाइड नहीं होगा। फाइव की भी सिंपल है, लास्ट का नंबर जीरो या फाइव होना चाहिए। ये नंबर सेवन से डिवाइड होगा। gogo की सेवन लेता है और डोर ओपन कर लेता है और jalakoti के स्टैचू की ओर पास पहुंच जाता है। आगे gogo को एक तराजू दिखता है। अब तराजू को पार करने के लिए दोनों तरफ एकदम बराबर वेट वाले लोगों को बैठाना होगा, तभी तराजू एकदम बैलेंस होगा और आगे का रास्ता मिलेगा। अब इन तीनों में तीनों के वेट तो कम ज्यादा है। gogo थोड़ा सोचता है और नकलची की निकालकर अपने दो डुप्लीकेट बना लेता है और दोनों तराजू पे बैठ जाते हैं। तराजू एकदम बैलेंस हो जाता है और डोर खुल जाता है। सभी आगे बढ़ते हैं तो उन्हें सामने एक बड़ा सा दरवाजा दिखता है। अब ये दरवाजा बस सत्याची की से खुलेगा। gogo नकलची की से सत्याची की की नकल बनाने के लिए कहता है। सत्याची की की नकल बन जाती है, लेकिन उससे दरवाजा नहीं खुलता है। मतलब gogo को आगे बढ़ने के लिए अब सत्याची की की जरूरत पड़ेगी, लेकिन वो तो kushal के पास है। वहीं दूसरी तरफ आंधी चले जाती है और किम और kushal बाहर आ जाते हैं। दोनों ने आंधी को हरा दिया था। दोनों को बाहर आते ही एक दरवाजा दिखता है। दोनों उस दरवाजे के अंदर चले जाते हैं और jalakoti के महल के सामने पहुंच जाते हैं। kushal को सामने बहुत सारे कमलम फूल और शक्ति पुंज दिखते हैं। kushal समझ जाता है कि इनमें से असली कौन सा है। कैसे kushal को ये कैसे समझता है, क्या आप बता सकते हैं? kushal के पास सत्याची की है, उसकी मदद से kushal समझ जाता है कि असली कमलम फूल और शक्तिपुंज कौन सा है। kushal और किम फिर महल के अंदर चले जाते हैं। अंदर जाते ही डोर बंद हो जाता है और दोनों तरफ की दीवारें kushal के पास आने लगती है। सामने वाली दीवार पर kushal को एक पहेली दिखती है। पहेली सॉल्व करके ही kushal दीवारों से बच सकता है। लॉजिकल आर्मी, क्या आप दीवार पर लिखे हिंट को देख के बता सकते हैं कोड क्या होगा? जल्दी जल्दी सोचिए और आपका आंसर कमेंट कीजिए। इसका आंसर एकदम सिंपल है। नंबर ऑफ लेटर्स कोड है। जैसे वन में थ्री लेटर्स है तो कोड हो गया थ्री, टू में थ्री लेटर्स है तो कोड हो गया थ्री, फाइव में फोर लेटर्स है तो कोड हो जाएगा फोर। kushal कोड समझ जाता है और जोरों से चिल्लाता है फोर। दीवार उसके पास आने से रुक जाती है। सामने एक दरवाजा खुलता है और kushal उसके अंदर चला जाता है।
इस रूम को पार करने के लिए कुशल को दानव के पास रखी चाबी को लाना होगा। कुशल धीरे धीरे दानव के पास जाता है और चाबी निकालता है और डोर के पास आ जाता है। अब यहाँ तीन चाबी है और उन पे लिखा हुआ है फोर, सिक्स और नाइन और डोर पे लिखा हुआ है not fifty four. मतलब आपको ऐसी चाबी ढूंढनी है जो फिफ्टी फोर का डिवाइजर नहीं है। क्या आप बता सकते हैं वो कौन सी चाबी है? सिक्स और नाइन दोनों फिफ्टी फोर के डिवाइजर है। सिक्स इंटू नाइन होता है फिफ्टी फोर, फोर नहीं होता है, मतलब यही असली चाबी है। कुशल चाबी की मदद से डोर खोल लेता है और अगले रूम में पहुंच जाता है। कुशल निशानची की से गोगो की लोकेशन पता करने की कोशिश करता है तो पता चलता है गोगो तो इस रूम में है, लेकिन कुशल को दिख नहीं रहा था। लगता है गोगो अदृश्य की की मदद से गायब हो गया है। अब क्या करेगा कुशल, सोचिए लॉजिकल आर्मी। कुशल को जंगली पेड़ ने एक पत्ती दिया था। कुशल वो निकालता है और उसकी शक्ति से गोगो, जग्गा और धमाका सिंह कुशल के सामने आ जाते हैं। गोगो ने एक ट्रैप बिछाया था। कुशल और किम उस ट्रैप में फंस जाते हैं, लेकिन गोगो को आगे बढ़ने के लिए कुशल से सत्याची की और निशानची की चाहिए। निशानची की की मदद से ही उन्हें पता चलेगा कि महल में स्टैचू कहाँ पे है। गोगो कुशल से कहता है कि उसे सिर्फ खजाना चाहिए, मुकुट नहीं चाहिए। कुशल गोगो की बातों का यकीन कर लेता है और सत्याची की की मदद से दरवाजा खोल देता है। अगले रूम में पहुंचते ही उन्हें एक बड़ा सा दरवाजा दिखता है। दरवाजा लॉक्ड है। शायद इसी दरवाजे के पीछे खजाना और jalakoti का मुकुट होगा। दरवाजे का कोड बहुत डिफिकल्ट था। सभी सोचने लग जाते हैं। लॉजिकल आर्मी, क्या आप इस दरवाजे का कोड सोच सकते हैं? सोचिए और आपका आंसर कमेंट कीजिए। कोड है number of vowels A I E O U word में कितने बार आते हैं। जैसे इंडिया में आई आई ए तो तीन वॉवल्स हो गए, बांग्लादेश में ए ए ई वापस तीन वॉवल्स तो कोड हो गया थ्री। तो श्रीलंका के लिए आई ए ए इसमें भी तीन वॉवल्स है तो कोड हो जाएगा थ्री। कुशल ये समझ जाता है और कोड थ्री प्रेस करता है। प्रेस करते ही दरवाजा खुलता है और सामने बहुत सारा खजाना और jalakoti का स्टैचू दिख जाता है। गोगो वापस ट्रैप लगाता है और कुशल और किम को उसमें बांध देता है और खुद दरवाजे के अंदर चला जाता है। गोगो, जग्गा और धमाका सिंह अंदर जाते हैं। गोगो jalakoti के स्टैचू पे मास्क रखता है। तेज रोशनी निकलती है और मास्क स्टैचू से निकलकर नीचे गिर जाता है और मास्क की पूरी शक्तियां खत्म हो जाती है। गोगो को समझ नहीं आता ये क्या हुआ, लेकिन गोगो तो खजाने से ही बहुत खुश था।
gogo पूरा खजाना उठाता है और अपने अड्डे को पूरा भर देता है, लेकिन थोड़े समय में पूरा खजाना गायब हो जाता है। ऐसा क्यों हुआ होगा लॉजिकल आर्मी, क्या आप सोच सकते हैं? वो नकली खजाना और नकली स्टैचू था। Kushal जाल से बाहर निकलता है और सत्याची की, की मदद से समझ जाता है कि खजाना नकली है। फिर वो निशानची की से स्टैचू की लोकेशन समझ जाता है और वहां उसे असली खजाना मिल जाता है। Kushal खजाना गरीबों की मदद के लिए गवर्नमेंट को दे देता है और मास्क को वापस जमीन के नीचे दफना देता है। gogo को कुछ नहीं मिल पाता और Kushal दुनिया को jalakoti के मास्क से भी बचा लेता है। Thank you.